Hello everyone, I am Barun from Only English. और आज जो है हम फोर्थ चैप्टर पढ़ेंगे क्लास ट्वेल्थ का, ये जो क्लास ट्वेल्थ Bihar board और जो बुक है rainbow से। तो आज इस चैप्टर को हम पढ़ेंगे। इस चैप्टर का नाम क्या है? I have a dream. इसको किसने लिखा है? Martin Luther kind Jr ने। जो Martin Luther kind Jr है काफ़ी फेमस थे और ये गांधी जी से काफ़ी प्रेरित थे। इनका जो जन्म है वो थर्टी फिफ्टींथ मई नाइनटीन ट्वेंटी को हुआ था और इनका जो डेथ है वो फोर्थ अप्रैल 1968 को हो गया था। He was assassinated, यानी कि इनको गोली मार, जैसे गांधी जी को मार दिया गया था इसी तरह से इनको भी मारा गया था। और जैसे अब्राहम लिंकन, क्योंकि अब्राहम लिंकन और Martin Luther किंग में यह सिमिलैरिटी थी कि दोनों जो है काले लोगों के लिए, यानी कि अमेरिका में जैसे गोरे कालों का अभी तक भी चलता है वो आपको फाइट, जैसे हमारे यहाँ पर कुछ जो गांधी जी को जो मारा गया हिंदू मुस्लिम एकता के लिए मारा गया कि इस कारण से, तो इसी तरीके से वहाँ पर भी जो गोरे कालों को एक इक्वालिटी की राइट देने की बात होती है, इसीलिए अब्राहम लिंकन को भी मारा गया और Martin Luther किंग को भी मारा गया। तो काफ़ी फेमस थे। पढ़ते हैं इनके बारे में, जैसे बता दिए कि आ, इनका जन्म वगैरह बना दिए। तो अब कहते हैं कि Martin Luther किंग Jr जैसे यहाँ पर मेंशन है 1928 1968, यानी कि 1929 में जन्म लिया था और 1960 में। A Baptist minister by training, became a civil right activist early in his career, leading the Montgomery bus boycott and helping to found the Southern Christians Leadership Conference. अब क्या कह रहा है कि ये बैप्टिज्म, बैप्टिज्म क्या होता है कि बैप्टिज्म एक रिचुअल होता है, जैसे कि जब कोई क्रिश्चियन वगैरह में पैदा लेता है तो उसको पानी छिड़क करके उसको और या पानी में स्नान करवा करके उसको एज ए धर्म का ये दिलाया जाता है, तो उसको हम बैप्टिज्म कहते हैं। तो ये एज ए बैप्टिस्ट थे एक मिनिस्टर, यानी कि वो काम क्या करते थे बाय ट्रेनिंग, यानी कि एक तरह से हम कह सकते हैं शुरुआत में एक तरह से अगर हम हिंदू की तरह बात करें, हिंदू रिलीजन, एक तरह से हम कह सकते हैं कि ये एक मंदिर का प्रीस्ट के तरह काम करते थे और फिर बाद क्या बन गए, become a civil right activist, यानी लोगों के अधिकार के लिए ये एक्टिविस्ट के लिए काम करने लगे। जैसे इंडिया में काफ़ी सारे सिविल राइट एक्टिविस्ट हैं। Leading to the Mount Montgomery bus boycott. ये मॉन्टगोमरी यहीं से यहाँ पर क्या रूल था कि जो अगर कोई वाइट लोग बस में चढ़ता है तो उसको ब्लैक लोग जो है उसका सीट खाली कर देता था। यहीं से ये शुरुआत हुआ bus boycott, helping to found the Southern Christians Leadership Conference.
उसके बाद है influence by the Gandhi ji, his philosophical of his philosophy of non violence resistance brought him world wide attention. यानी कि ये किससे इन्फ्लुएंस थे, गांधी जी के जो नॉन वायलेंस वाला था उससे, और इसीलिए इसे पूरे दुनिया में ये काफ़ी चर्चित रहे। In 1964 King became the youngest person to Nobel Prize for his effort to end the segregation and racial discriminations through civil disobedience and non violence ways. यानी कि ये इनको 1964 में जो है नोबेल प्राइज़ मिला, और ये इसलिए मिला क्योंकि इन्होंने मेहनत एफर्ट करके एंड the segregation, segregation का मतलब होता है सेपरेट करना, एक कास्ट को दूसरे से, एक रिलीजन को दूसरे से सेपरेट करना। रेशियल डिस्क्रिमिनेशन यानी कि रेस के अकॉर्डिंग जो डिस्क्रिमिनेट होता है कि आप गोरे हैं वो काले हैं, तो अमेरिका में रेशियल डिस्क्रिमिनेशन, हमारे यहाँ पर रिलीजियस डिस्क्रिमिनेशन भी चलता है और वहाँ पर रेशियल डिस्क्रिमिनेशन चलता है through disobedience and non violence ways. और ये गांधी जी के अनुयायी थे, इसलिए इन्हें, इन्होंने सिविल डिसओबीडियंस का यूज़ किया। King was assassinated on fourth April 1964 in Memphis, यानी कि उनको मार दिया गया Memphis, Tennessee. King's important work include the strength of love, यानी कि 1953 में था, stride towards the freedom, Montgomery, sorry Montgomery story, why we can't wait, where do we go from here, chaos and community. और जो लास्ट में है कि 1968 में ये जो बुक लिखा गया ये कि I have a dream, और यही जो I have a dream क्या है, एक स्पीच है, I have a dream a speech he deliver on the step of the Lincoln Memorial Washington DC in August 28 1964 three को। तो यानी ये, ये जो है आ, इनका ये जो दिया गया है कि नाइन अगस्त 68 को वाशिंगटन डीसी में 1963 में जो है ये, ये क्या दिया था, आ, ये स्पीच दिया था कि I have a dream, और यही जो है इसी से हमको आज ये पढ़ना है। Here is he speaks about his dream of seeing Alabama, एक जगह का नाम है, as a developed state free from the racial distinction between the white and black. ये इनका यहाँ पर जो स्पीच दिया उसमें ये देख, ये इनका ड्रीम था कि अल्बाना जो स्टेट है वहाँ पर रेशियल डिस्क्रिमिनेशन ना हो, वहाँ पर वाइट और ब्लैक के बीच में जो है। The speech had a huge impact in rising public consciousness for the civil right movement and in establishing King one of the great orator in the American history. और इसी ये जो स्पीच दिया इसी से क्या हुआ, ये लोगों का कॉन्शियस जगाने में मदद किया, और इसी से किंग भी one of the great orator, orator का मतलब होता है someone who gives a good speech, तो इसी से ये भी एक अच्छा ओरेटर बन करके उभरे। पढ़ते हैं अब चैप्टर के तरफ, चैप्टर के तरफ चलते हैं और पढ़ते हैं चैप्टर को।
क्या था? Five scores year ago a great American in the in whose symbolic shadow we stand we stand sign the Emancipation's proclamations. This momentous decree came as a great beacon. अब ये जो यहाँ जो स्कोर का मतलब होता है ट्वेंटी, यानी फाइव स्कोर्स ईयर्स, यानी कि एक सौ साल पहले ये जो भाषण दे रहा था वो 1963 में दिया था, जो कि आपने ऊपर भी देखा। तो यानी 1960 1863 में अब्राहम लिंकन की डेथ हो गई थी। तो कह रहा है कि 1963 100 साल बाद अ ग्रेट अमेरिकन के, के बारे में कह रहे हैं, अब्राहम लिंकन के बारे में कह रहे हैं, इन हुज सिम्बॉलिक शैडो, यानी कि चूंकि लिंकन ये जो भाषण दे रहा था वो जो लिंकन मेमोरियल, मेमोरी, मेमोरियल था उसी में दे रहा था, तो इसी में कह रहे हैं कि उन हुज चूँकि लिंकन भी काफ़ी गोरे कालों को एक करने में काफ़ी वो अपना जान गंवा बैठे, तो इसीलिए कह रहा है कि फाइव स्कोर्स एक सौ साल पर है great American in whose symbolic shadow we stand, हम लोग खड़े हैं, साइन द इमेंसिपेशन प्रोक्लेमेशन। अब इमेंसिपेशन का क्या मतलब होता है? इमेंसिपेशन का मतलब process of giving people a social और पॉलिटिकल फ्रीडम एंड राइट, यानी इमेंसिपेशन ऑफ, यानी कि अब्राहम लिंकन ने जो 100 साल पहले जो है लोगों को ये दिया था, इमेंसिपेशन दिया था, उस मेमोरियल में आज हम लोग खड़े हैं। दिस मोमेंटस डिक्रीज, ये मोमेंटस का मतलब काफ़ी इंपॉर्टेंट, ये जो आज इंपॉर्टेंट प्रोनाउंसमेंट किया गया था came at as a great beacon. Beacon का क्या मतलब होता है? यहाँ बेकॉन का मतलब होता है लाइट that x, यानी कि एक वार्निंग है, सिग्नल है एक तरह से। ये जो ग्रेट इम्पोर्ट जो आपको प्रोनाउंसमेंट किया गया था या दिया गया था, एक वो वार्निंग के तरह। Light of hope of millions of negro, यानी कि ये जो एज ए होप दिया गया था, lights of lights of hope million of negro slaves who had been seized in the flame of withering injustice, it came as a joyous daybreak to end the long night of captivity. यानी अब इस लाइन को थोड़ा सा समझने की बात है कि अब्राहम लिंकन ने जो 100 साल पहले हम लोगों को आशा दिया था उन निग्रो को, और निग्रो किसको कहते हैं? वही ब्लैक पीपल को, निग्रो को, जो कि एक स्लेव के तरह, स्लेव मतलब क्या होता है? दास, has been sear in the flame of withering. अब यहाँ पर सीयर का क्या मतलब होता है? सीयर का मतलब होता है बर्न, जो कि लाखों लंबे दिनों से सीयर, बर्न का मतलब क्या होना कि घिसते रहना। आप जैसे लोग आ, इंडिया में भी था जो आ, डॉन कास्ट वगैरह क्या करते, लोगों से काम करवाते रहते थे उस तरीके से। तो sear in the flame of withering injustice, और विदरिंग इनजस्टिस का यहाँ पर क्या, विदरिंग का क्या मतलब हो गया, जो become a weak, यानी कि निग्रो वगैरह जो थे, जो घिस घिस करके काफ़ी वीक हो चुके थे इनजस्टिस के कारण, it came a joyous day break, यानी वो क्या है, एक जॉयस डे डे ब्रेक है to end the long night of captivity, यानी कि ये जो लंबे समय तक जो हम लोगों को आज दास बना के रखा गया, क्योंकि वो भी एक तरह से ब्लैक पीपल थे, आ, ये किंग जो Martin Luther किंग थे, तो इसीलिए कह रहे थे it came a joyous day break. ये जो है एक तरह से जॉय वाले मूवमेंट है। आ, क्यों जॉय वाले मूवमेंट है? तो ख़त्म करने के लिए किसको, जो लॉन्ग नाइट ऑफ कैप्टिविटी है उस चीज़ को। बट 100 ईयर्स लेटर, यानी कि अब्राहम लिंकन ने जो जो चीज़ दिया था हम लोगों को एक साल, एक सौ साल पहले, but one one hundred years later we must face the tragic, यानी कि जो दुख वाली घटना है, fact that the Negro is still not free, यानी कि जो अब्राहम लिंकन ने 100 साल पहले दिया था उससे हम फ्री नहीं हो पाए। यानी कि इंडिया में देखिए कि इंडिपेंडेंस के बावजूद भी जो छोटे कास्ट है उसको झेलना पड़ता है। अक्सर देखते हैं आजकल की दलित को वहाँ पिटाई कर दिया, ये कर दिया, वहाँ कर दिया, चप्पल पहन के मंदिर में जाता है इस पर पिटाई हो गया। तो ये सब चीज़ अभी भी चल रहा है। वही बात वहाँ पर भी हम लोग देखते हैं, चाहे यह किसी मुस्लिम के बारे में ही देखते हैं। तो रिलीजियस और कास्ट डिस्क्रिमिनेशन इंडिया में भी है, वहाँ पर भी है। 100 years later the life of Negro is still sadly crippled by the manacles of segregations and change of chain of discriminations. अब ये बड़ा ही वर्ड वगैरह अच्छा यूज़ किया है कि 100 साल के बाद भी द लाइफ ऑफ निग्रो, यानी निग्रो मतलब ब्लैक, हमेशा याद रखिए निग्रो का मतलब black people, is still cripple, यानी कि रेंग रहा है किस चीज़ के द्वारा, मैनेकल्स। अब मैनेकल्स का क्या मतलब होता है, हैंडकप, यानी कि हथकड़ी जो उसमें उनको पहना पहना दिया गया है, किस चीज़ का हथकड़ी, द सेग्रीगेशन, यानी कि वाइट और ब्लैक का जो सेग्रीगेशन है उस चीज़ का हथकड़ी, and the chain of discrimination, और उसके जो डिस्क्रिमिनेट किया जा रहा है इन चीज़ को, यानी 100 साल के बाद भी जो ब्लैक पीपल है वो अभी भी क्रिपल हो रहा है, रेंग रहा है किस चीज़ के द्वारा, जो सेग्रीगेट किया कर दिया गया और डिस्क्रिमिनेट किया कर दिया गया उन लोगों को उसके द्वारा। डिस्क्रिमिनेशन मतलब एक को दूसरे से अलग करना, कास्ट के द्वारा, कास्ट के बेसिस पे, यानी उसके अधिकार से वंचित कर देना। 100 years later, uh, later, the Negroes lives on the lonely island of poverty in the midst of the vast ocean of material prosperity. अब ये देखिए वर्ड को बड़ा अच्छी तरीके से यूज़ किया है कि 100 साल बाद भी the Negro lives on the lonely island, यानी कि एक, एक आइलैंड पे रह रहा है ऑफ पॉवर्टी, जो कि काफ़ी गरीब है। कहाँ पर? In the midst of the vast vast ocean of material prosperity, यानी जैसे आइलैंड कहाँ होता है, चारों तरफ जो पानी होता है उसके बीच में जो ज़मीन बची हो तो उसको हम आइलैंड कहते हैं। तो यानी चारों तरफ प्रॉस्पेरिटी है और इस बीच में जो आइलैंड है ये काफ़ी गरीब, यानी कि इधर काफ़ी सारे खुशहाल जगह है और यहाँ पर जो है काफ़ी विकट स्थिति है। तो यही बताने की कोशिश कर रहा है कि निग्रो कहाँ रह रहा है कि उस आइलैंड पे रह रहा है जहाँ पर काफ़ी गरीबी है, भुखमरी है, लेकिन उसके चारों तरफ क्या है, काफ़ी मटेरियल है, प्रॉस्पेरिटी है। तो वो इस बात के लिए कह रहा है कि अमेरिका के चारों तरफ अमेरिकन के और स्टेट में या और जो बाकी चीज़ें वहाँ पर प्रॉस्पेरिटी है, लेकिन निग्रो वगैरह का हाल काफ़ी ख़राब है। फिर कहता है one hundred years later the Negro is still languishing. Languishing का क्या मतलब होता है, अभी भी उसको प्रा, प्रार्थना दिया जा रहा है, यानी कि उसके साथ अच्छी व्यवहार, यानी कि मन उसको काफ़ी मेहनत करना पड़ रहा है उसको। Languishing in the concern of American society and find himself in the exile in his own land, यानी अभी भी वो रेंग रहा है और वो एक अमेरिकन सोसाइटी में एग्जाइल पर, एग्जाइल के तरह है। एग्जाइल के तरह क्या मतलब, एग्जाइल का मतलब, एग्जाइल का मतलब वनवास होता है। लेकिन यहाँ पर क्या है ना कि आप देखेंगे कि दिल्ली वगैरह में या किसी भी प्रोस्पेरिटी सिटी के बगल में झुग्गी में लोग रहता है, तो उस झुग्गी का मतलब क्या हो गया कि उसके साथ डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, इसलिए उसको सारा कुछ नहीं मिल पा रहा है, लेकिन बाकी जगह खुशहाली है। तो यही बात कहना कि कहने की कोशिश की 100 years later languishing in the corner of America, कहीं पर पड़ा हुआ है in the society, the find himself in exile, अपने आप को ही अलग थलग पा रहा है, कहाँ पर, इन his own land. यानी एग्जाइल किसको मिलता है, जिसका वो देश नहीं होता, यानी कि देश से निकाल कर दिया जाता है, लेकिन वो अपने ही देश में देश से बाहर कर दिया गया है, यानी कि उसको कुछ चीज़ मिला नहीं है। इस तरीके से इसको यूज़ किया। So we have come here today to dramatise an appalling condition, इसलिए हम लोग यहाँ पर आज आए हैं कि जो ड्रामेट ड्रामेटाइज करने के लिए किसका, अपैलिंग कंडीशन, अपैलिंग मतलब बहुत जो बुरा कंडीशन है नेग्रो का, उस चीज़ को बताने के लिए। It is obvious today that America has defaulted on its promissory note insofar as her citizens of the colors are concerned. अब यहाँ देखिए एक, एक एज ए बैंक के तरह यहाँ पर यूज़ किया गया है कि अमेरिका ने जो एक प्रोमिसरी नोट दिया था अपने सिटीजन को, जिसका कि कलर ब्लैक है, instead of honouring the sacred obligations, यानी अमेरिका जो है उसको जो ये पवित्र ऑब्लिगेशन है, जो ऑब्लिगेशन अच्छा है उसको दे, देने के बजाय America has given the Negro people a bad cheque which has come back mark insufficient fund, यानी एज ए बैंक के चेक की तरह यूज़ किया गया कि अमेरिका को, अमेरिकन जो अपने निग्रो सिटीजन को जो चेक दिया गया था कि आपको भी अधिकार मिलेगा, सब कुछ मिलेगा, वो लौट करके आ गया है कम बैक इनसफिशिएंट फंड, कि ये बता रहा है कि फंड अवेलेबल नहीं है। तो इसका उल्टा मीनिंग क्या, उसका मीनिंग क्या हुआ But we refuse to believe that the bank of justice is bankrupt. तो अब कह रहा है कि मैं इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं हूँ कि अमेरिकन लोगों को जो चेक दिया गया था और वो चेक लौट के आ गया है ये कहने के लिए कि बैंक में पैसा नहीं है, बैंक बैंकरप्ट हो गया। तो यहाँ बैंक और चेक से मतलब नहीं है, यहाँ मतलब है कि अमेरिकन को जो वादा किया गया था कि आपको जस्टिस मिलेगा, आपको सब कुछ मिलेगा, ये बात उसको नहीं मिला है। और इसलिए नहीं मिला है, इसलिए नहीं मिला कि अमेरिका में अवेलेबल नहीं है, अमेरिका में अवेलेबल नहीं है लेकिन उसको अवेलेबल, अवेलेबल है लेकिन उसको दिया नहीं गया है। तो इसीलिए कह रहा है कि बैंक की justice. We refuse to believe that there is insufficient fund in the great value of opportunity of the nations. Again वही बात कहा कि हम इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं है कि अमेरिकन जैसे देश में अपॉर्चुनिटी की कमी है। So we have come to cash this cheque, इसलिए हम लोग आए हैं उस चेक को कैश करने के लिए। Cheque that will give us upon the demand the reach of the freedom and security of the justice. यानी वो जो चेक जो हम आज इनकैश करवाने आए वो हमको क्या देगा, फ्रीडम देगा, सिक्योरिटी ऑफ जस्टिस देगा। यानी हम लोग भी एक तरह से आपके तरह रह सकते हैं। फिर नेक्स्ट कहता है कि we are also come here to hollow sport, hallowed spots, we have also come here to this hallowed spot to remind American of the fierce urgency of now. अब हम यहाँ पर इसलिए भी आप, यहाँ हेलो का मतलब है, होलो का मतलब ये जो we have also come here to hallowed spot, ये जो पवित्र जगह है, यानी कि ये जो रिस्पेक्टेड मेमोरी है, यानी कि चूँकि लिंकन हॉल है तो लिंकन हॉल काफ़ी, अ, एक तरह से, उम, रिस्पेक्टेबल हाउस है, तो उस तरीके से कह रहे हैं we have also come here to hallowed spot to remind America, America को याद दिलाने के लिए किस चीज़ को, फायर्सी अर्जेंसी ऑफ नाउ, इस चीज़ का अब काफ़ी ज़्यादा डिमांड है कि हम लोगों को अपना जस्टिस चाहिए। This is not time to engage in the luxury of cooling off और लेक the tranquillities drug for gradualism. अब ये समय नहीं है कि आप जो है this is not time to engage in luxury, कि आराम से सो जाइए, इस बात को ख़त्म कर दीजिए। और take tranquillity drug of gradualism, यानी कि एक ऐसा ड्रग ले लीजिए जिसमें कि एकदम पूरा शांत, ट्रैंक्विलिटी का मतलब होता है शांति होना, और ग्रेजुअलिज्म कि धीरे धीरे ये काम होते रहेगा, आपको जस्टिस मिलते रहेगा, ऐसे नहीं अब इसकी ज़रूरत है, चाहिए तभी चाहिए। Now it is a time to rise from the dark and desolate valley of segregation and sunlit path of the racial, racial justice. अब ये टाइम क्या है, उस, उस जगह से उठने का समय है। कहाँ से? Dark and desolate valley. Dark मतलब अंधेरा, डिसोलेट मतलब एम्प्टी वैली से किस चीज, किस, कौन सा वैली, ये जो वैली है किसका, सेग्रीगेशन का, ये जो सेग्रीगेशन का वैली है, डार्क एंड डिसोलेट वैली है, उस चीज़ से उठने की जरूरत है, sunlit for the racial justice.
Now it is a time to lift our nations from the quick sands of the racial injustice to the solid rock of brotherhood. अब ये टाइम है हमारे देश को किससे लिफ्ट करने का, किस चीज़ से, quick sand of the racial injustice, यानी रेशियल इनजस्टिस जो है उससे उठ करके सॉलिड रॉक ऑफ ब्रदरहुड, यानी कि भाईचारे की चीज़ बनाने के लिए। It would be fatal for the nation to overlook the urgency of the movement, to underestimate the determination of the Negro. अब ये बहुत बुरा हो सकता है कि अगर हमारे डिमांड को ओवरलुक कर दिया जाए, ये जो अर्जेंसी है हमारे मूवमेंट को उसको ओवर और इसको अंडर एस्टिमेट करे कि हमारा जो डिटर्मिनेशन है, निग्रो का जो डिटर्मिनेशन है उसको ओवरलुक कर दिया, कर दिया जाए। This sweltering summer of the Negroes, अब ये कह रहे हैं this sweltering summer of the Negroes legitimate discontent will not pass until there is an invigorating autumn of the freedom and equality. कह रहा है कि ये जो निग्रो का स्वेल्टरिंग समर है, यानी कि पसीने बहा करके जो निग्रो वगैरह है अपने लेजिटमेट का मतलब सही जो डिसकंटेंट है, ये जो खुश नहीं है, कोई किस चीज़ के लिए खुश नहीं है, क्योंकि उसको जस्टिस मिले, इस चीज़ के लिए खुश नहीं, will not pass, ख़त्म नहीं होगा, until there is an invigorating autumn of freedom and equality. जब तक ये, अ, अ, इवरो-, इवरोगेटिंग का क्या मतलब है, इवरोगेटिंग का मतलब होता है कि मेकिंग you feel help, जब तक कि एक ऐसा ऑटम आ जाए, फ्रीडम वाला ऑटम, इक्वालिटी वाला फ्रीडम, यानी कि अच्छा फ्रीडम नहीं आए, तब तक ये ख़त्म होने वाला नहीं है। Nineteen, nineteen sixty three, nineteen sixty three is not an end, यानी 1963 क्या मतलब, वही 1963, 1963 is not an end but a beginning. ये जो 1963 है जिसमें जब वो भाषण रखे रहे कि ख़त्म नहीं है, यहाँ से शुरुआत हुआ है। Those who hope that the Negro needed to blow off the steam and will not be content will have a rude awakening if the nation return to the business as usual. कह रहा है कि अगर जिस किसी को those who have, जो those who hope, जो ये आशा करता है या समझता है that the Negro needed to blow off, यानी कि निग्रो को ख़त्म कर दिया जाए, Negro steam and will not be content, will not, will not be content और खुश हो जाएगा, have a rude awakening, यानी कि उसको समझ नहीं है। If the nation return to business as usual, अगर नेशन अपना, अगर nation as usual, business as usual का मतलब कि जैसे नेशन चलना चाहता है और उसमें अगर कोई होप करता है कि निग्रो को जो डिमांड है उसको हम सबसाइज कर दें, यानी कि उसको ख़त्म कर दें, तो ये होने वाला नहीं है। Negro is granted his citizen right, Negro को जो अधिकार चाहिए वो उसको मिलना चाहिए। The wind wheel of the revolt will continue to shake the foundation of our nation until the bright day of justice emerges. कह रहा है ये जो विंड व्हील का क्या मतलब, विंड व्हील का मतलब होता है एक पानी में जो आप देखते हैं ना कि पानी कैसे मूव करता है, यानी कि एक तरह से हम तूफान कह सकते हैं। तो ये जो, ये जो विंड व्हील है ऑफ रिवोल्ट, यानी ये रिवोल्ट का, यानी ये जो आंदोलन हम लोगों ने किया है ये कंटिन्यू रहेगा टू शेक द फाउंडेशन, यानी कि देश का जो फाउंडेशन है उसको हिला करके रख देगा until the bright day of justice emerge, जब तक कि जस्टिस नहीं मिलता है। But there is a something that I must say you to my people who stand on the warmth threshold, किंतु मैं सबको ये कहने वाला हूँ जो हमारे लोग हैं जो कि वार्म थ्रेशोल्ड पे खड़ा, यानी कि एक दायरे पे खड़ा है, which leads to the palace of justice, जो कि जिसको कि एक दिन वो लोग जस्टिस के ऊपर पहुंचेगा। यानी कि उन लोगों से कहना चाहता है जो जस्टिस के लिए फाइट कर रहा है, उन लोगों से कहना चाहता है in the process of gaining our rightful place we must not guilty of wrongful deeds. कह रहे हैं कि in the process of gaining our, यानी कि हम अपने अधिकार पाने के चक्कर में हम लोग कहीं दोषी ना साबित हो जाए, गिल्टी ऑफ रॉन्गफुल डीड्स, यानी कहते हैं कि जब आप लेजिटिमेट विद्रोह करते हैं, अक्सर सुनते होंगे कि इंडिया में भी किसी चीज़ के लिए जब कोई अधिकार के लिए आंदोलन करता है तो कहते हैं आंदोलन वायलेंट नहीं होना चाहिए, तब आपका जो है डीड जो है आपका जो तरीका होता है ख़त्म हो जाता है। Let us not seek to satisfy our first thirst of freedom by drinking from a cup of bitterness and hatred. कह रहा है कि, कि हम लोग जो है अपने, हम लोग अपने फ्रीडम को की जो थर्स्ट है, यानी कि हम लोग जो जिस फ्रीडम को पाना चाहते हैं उस थर्स्ट, उस पा-, ये हम लोग जो उस प्यास, प्यास है, फ्रीडम का जो प्यास है उसको पाना जो चाहते हैं उसको हम लोग किस चीज़ से, बिटर या हेटरेट से नहीं मिले। हम लोग को फ्रीडम मिले लेकिन बड़ा शांति से मिले, यानी कि किसी को नुकसान पहुंचा करके नहीं बने। We must forever conduct our struggle on the high place of dignity and discipline. इसलिए हम लोगों को हमेशा जो है अपने स्ट्रगल को इस तरीके से कंडक्ट करना चाहिए कि उसमें डिग्निटी हो, डिसिप्लिन हो। We must not allow our creative protest to degenerate into the physical violence. हम लोगों को जो अपना प्रोटेस्ट है उसको डीजेनरेट नहीं होने देना चाहिए इनटू द फिजिकल वायलेंस। अब डीजेनरेट का क्या मतलब है? था डीजेनरेट का मतलब बिकम वर्स, यानी कि हमारा जो, हमारा जो आंदोलन है वो फिजिकल नहीं होना चाहिए, यानी कि हमारा आंदोलन किसी से झगड़ा करके नहीं होना चाहिए। With the force solve force, ठीक। फिर लास्ट में कहता है the marvellous new militancies which has engulf the Negro community. ये जो हम लोगों में जो एकता, ये जो मार्वेलस मिलिटेंसी का मतलब जो हम लोग जो एक बने हैं अपने स्ट्रगल के लिए, ये जो निग्रो कम्युनिटी में आया है, must not lead us to disturb all white people. ये जो है जितने सारे वाइट पीपल है उसको डिस्टर्ब ना करे। For many our white people, for many our white brothers are as evidence by their presence here today. क्योंकि जितने सा, बहुत सारे हमारे जो वाइट पीपल हैं, वाइट ब्रदर्स हैं, वो एविडेंस है इस बात का कि क्योंकि वो भी हमारा साथ दे रहे हैं आज यहाँ प्रेजेंस हो करके।
So evidence by their presence today have come to realize that their destiny is tie up with our destiny, यानी कि उन, उनका जो डेस्टिनी है वो हम लोगों के डेस्टिनी से टाई अप है। And have come to realize that their destiny is tied up with our destiny and freedom is inextricably bound to our freedom, कि उनका भी जो फ्रीडम है वो हमारे फ्रीडम से इनटेक्स्टिबली का मतलब होता है एक तरह से बड़ा क्लोज हो जाना। इनटेक्स्टिबली का मतलब बड़ा क्लोजली यानी अनेबल टू सेपरेट, यानी कि उनका भी फ्रीडम हमारे फ्रीडम से टैक्ट है। वी कैनॉट वॉक अलोन, हम लोग अकेले नहीं चल सकते। फिर कहते हैं as we walk we walk to place that we should always march ahead. जैसे हम लोग वॉक करेंगे तो हम ये प्लेस शपथ लेते हैं कि हम लोग हमेशा आगे बढ़ेंगे। वी कैन नॉट टर्न बैक, हम लोग पीछे नहीं लौटेंगे। There are those who are asking the devotees of civil right, कुछ लोग ऐसे हैं जो हम, हम लोगों ये जो डिवोटी है सिविल राइट के उससे पूछ रहा है कि व्हेन यू विल सेटिस्फाइड, कब तुम संतुष्ट होगे। We can never be satisfied as long as our bodies heavy with the fatigue of travel cannot gain lodging in the motel of highway and the hotel of the cities. कह रहा है कि हम लोग कभी सेटिस्फाइड, we लोग never be satisfied as long as our body, जब तक हमारा बॉडी है heavy with the fatigues of travel, जब तक हम लोग ट्रेवल कर रहे हैं, can not gain lodging in the motel और हाईवे, हम लोग कभी भी होटल में नहीं रुकेंगे और वहाँ पर आराम नहीं करेंगे। We cannot be satisfied as long as the Negro basic mobility is from a ghetto of the large one, यानी कि हम लोग कभी भी सेटिस्फाइड, हम लोग तब तक सेटि-, हम लोग वी कैनॉट बी सेटिस्फाइड, हम लोग सेटिस्फाइड नहीं हो सकते एज लॉन्ग एज, जब तक कि नीग्रो की जो बेसिक मोबिलिटी है, यानी कि बेसिक मोबिलिटी यानी नीग्रो जो है एक जगह से दूसरे जगह जो जा करके रहते हैं, वो अगर वो स्मॉलर घीटो में, स्मॉलर घीटो का मतलब होता है बहुत, सॉरी घीटो का मतलब बहुत ही पुअर इलाका जो एक तरह से हम स्लम कह सकते हैं, उसमें जब तक नीग्रो रहता है। We can not be, we can never be satisfied as long as the Negro is Mississippi can not vote. हम लोग तब तक सटी, हम लोग तब भी सेटिस्फाइड नहीं होता जब तक कि नीग्रो को ये अधिकार ना मिले कि वो वोट ना दे सके। Negro in New York lives he has nothing which vote, यानी कि उसके पास कुछ भी नहीं है वोट देने के। ये सब चीज़ जब तक उनके पास नहीं होगा तब तक हम लोग सेटिस्फाइड नहीं होंगे। No no we are not satisfied and will not be satisfied until justice roll down like a water and righteousness like a mighty stream. कि जब तक जस्टिस जो है, कह रहा कि हम लोग तब तक सेटिस्फाइड नहीं होगा जब तक कि जस्टिस, जब तक कि जस्टिस जो है रोल लाइक ए वाटर, जब तक कि वाटर के तरह फ्लो ना करे। राइटनेसनेस, राइटनेस का मतलब कि सही, एक अच्छा चीज़, राइटनेस का मतलब होता है अच्छा बिहेवियर या जो सब कुछ जो सही है वो एक तरह से मोरालिटी के रूप में, मोरालिटी करेक्ट हो, मोरली करेक्ट हो, लाइक ए माइटी स्टीम, यानी कि जब स्टीम की तरह वो फ्लो नहीं करे तब तक हम लोग सेटिस्फाई हो गए। I am not unmindful that some of you have come here out of the great trials and tribulations. अब यहाँ पर लोगों को कह रहा है Martin Luther किंग कि मैं इस बात से अनमाइंडफुल नहीं यानी कि मुझे पता है कि that some of you have come from the great trial, यानी कि तुम लोगों को काफ़ी मुश्किल का सामना करना पड़ा है, and the tribulation. Some of you have come from the fresh, कमी, कुछ तो आप लोग फ्रेश एंड नैरो सेल, यानी बहुत छोटे छोटे जगहों से निकल के आए। Some of you have come from the area where your quest for a freedom, कुछ लोग तो आप उन जगह से आए हो जहाँ पर कि आपका जो सर्च है, क्वेस्ट का मतलब होता है सर्च, यानी quest for freedom left you battered by the storms of persecution and staggered by the winds of police brutality. हम मुझे यानी ये कह रहा है कि मैं अनमाइंडफुल नहीं हूँ, यानी कि मैं माइंडफुल ही, मैं जानता हूँ कि आप कहाँ कहाँ से आए। उसी में एक लाइन ये कहता है कि some of you have come from the quest of freedom, यानी कि आप फ्रीडम के सर्च में, फ्रीडम के सर्च में लेफ्ट you battered, यानी कि आपको बैटर्ड का मतलब क्या हुआ कि आपको क्रश कर दिया गया है, किसके द्वारा, by the storm of persecution, यानी कि जिसमें पुलिस जो परसिक्यूट करता है उसके द्वारा, stagger by the wind of police brutality, यानी कि आपको तोड़ दिया गया है किसके द्वारा, पुलिस, पुलिस के ब्रुटैलिटी के, पुलिस जब आप पे अत्याचार करे उसके द्वारा। You have been the veterans of the creative suffering, तो कह रहा है आप वेटरेंट हैं क्रिएटिव सफरिंग का। वेटरेंट का मतलब क्या होता है, एक ऐसा इंसान जो काफ़ी एक्सपीरियंस हो जाता है किसी चीज़, तो यू, तो यानी कि आप सफरिंग के वेटरेंट्स हैं। Continue to work with the faith that the unearned suffering is redemptive, यानी कि आप ये जो स्ट्रगल है वो जारी रखिए जब तक ये आपको मिलता नहीं। रिडेम्पटिव का मतलब होता है सेविंग फ्रॉम समवन फ्रॉम, यानी कि आप वेटरेंट हो चुके हैं तो वेटरेंट हो चुके तो आप ये जो आपको नहीं मिला है अनअर्न सफरिंग से आपको एक दिन मिलेगा, तो इसके लिए आप जारी रखिए। नेक्स्ट कहता है go to Mississippi, go to Alabama, go back to Georgia and go back to Louisiana, यानी कि वहाँ पर सब जगह जाइए। Go back to the slum of ghettos of our northern cities, knowing that some of this situation can and will be change, यानी कि वहाँ जाइए और जानिए कि ये यहाँ का जो सिचुएशन है कभी बदलेगा, बदल सकता है और बदलेगा। Let us not wallow in the valley of despair. Wallow का मतलब होता है, अ, रील या स्टम्बल, कि हम लोग ये जो, उम, हम लोग इसके, अ, स्ट्रगल में, अ, ख़त्म ना हो जाए या स्टम्बल नहीं हो जाए, ख़त्म ना हो जाए। आई से you today, थोड़ा सा इसका फॉन्ट जो है अच्छ-, अच्छी तरीके से दिखाई नहीं दे रहा है, क्या करें। तो अब कह रहा है कि आई से you today my friend.
आई से you today, चूँकि मैं तो रीड कर लेता हूँ, आपको थोड़ा सा दिक्कत होता है। I say you today my friend, in spite of all difficulties and frustration of the moment, I still have a dream. कह रहे हैं कि मैं आप लोगों को कहता हूँ, इतने सारे डिफ़िकल्टीज और फ्रस्ट्रेशन के बाद मेरा एक ड्रीम है, I still have a dream, it's dream deeply rooted to in American dream. और ये जो मेरा ड्रीम है वो अमेरिकन ड्रीम में रूटेड, यानी अमेरिका के ड्रीम के साथ क्या है, क्या है ड्रीम, तो इसीलिए चैप्टर का नाम है I have a dream that one day this nation will rise up, यानी कि ये नेशन जो है उठेगा, लिव आउट और जागेगा, to the true meaning of its creed, यानी कि यहाँ क्रीड का क्या मतलब होता है, बिलीफ, यानी कि ये नेशन जो किस चीज़ में विश्वास करता है, यानी भाईचारे में, इक्वालिटी में, जस्टिस में, उस चीज़ में ये नेशन एक दिन उठेगा और जानेगा इस चीज़ को। We hold this truth to self evident, ये इस ट्रूथ को हम लोग अपने साथ लेकर के चले, that all men are created equal, हर इंसान जो है वो इक्वल है। I have a dream that one day on the red hill of Georgia, son of a farmer slaves and the some, son of the farmer slaves owner will be able to sit down together at table of the brotherhood. कि एक दिन मेरा ड्रीम है कि जॉर्जिया के हिल में जो फादर, अ, जॉर्जिया के, अ, जॉर्जिया हिल में जो फार्मर का बच स्लेव, जो फार्मर के बेटे हैं स्लेव है, जो, अ, son of the farmer slave जो है, और son of the farmer slaves owner यानी उसके मालिक जो है के जो बेटे हैं, दोनों एक साथ बैठ करके और एज ए ब्रदरहुड की तरह काम करेंगे। I have a dream that one day the even of the Mississippi's a desert state, यानी कि मेरा एक ड्रीम है कि इवन दो एक मिसिसिपी जो डेजर्ट स्टेट है, sweltering with the heat of injustice and oppression, जहाँ पर कि इनजस्टिस और ऑपरेशन लोगों को दबाया जा रहा है, कुचला जा रहा है, will be transfer into the oasis of freedom and justice. एक दिन क्या हो जाएगा, वो पूरा शांत जगह, यहाँ पर ओसिस का मतलब क्या हो गया, एकदम पूरा शांत यानी कि काम प्लेजेंट वाला जगह, फ्रीडम ऑफ जस्टिस। ओसिस का मतलब है ये रेगिस्तान में जो एक जगह जहाँ पानी होता है उसको भी कहते हैं। I have a dream that my four children will one day live in the nation where they will not be जज by the colour of their skins but by their content of their character. मेरा एक ये भी ड्रीम है कि एक दिन मेरे जो चार बच्चे हैं उसको इस, इस अमेरिका में उसके कलर के द्वारा नहीं, उसके कैरेक्टर के द्वारा जज किया जाएगा। I have a dream today, मेरा एक ड्रीम है, I have a dream that one day the state of Alabama whose governors lips are presently dripping with the words of interpositions and mollifications will transform into a situation where the little black boys and black girls will able to join hands with the little white boy and the white girls work together as a sister and brother. कि मेरा ये भी ड्रीम है कि आज अल्बाना का जो गवर्नर है जिसका कि लिप बांधा हुआ है, प्रोसिक्यूशन एंड मोलिफिकेशन, जो कि पूरा शांत है, एक दिन वो ट्रांसफॉर्म होगा, वो बदलेगा और यहाँ जो ब्लैक पीपल के बच्चे हैं, लड़कियाँ लड़कियाँ हैं, वो क्या करेंगे, जो वाइट पीपल के लड़के और लड़कियाँ उसके साथ हाथ पकड़ के एज ए ब्रदरहुड की तरह जाएंगे।
I have a dream, मेरा ये भी ड्रीम है, I have a dream that one day every valley shall be exalted. जो पूरा वैली है वो एक्सटेल्ट होगा। एक्सटेल्ट का यहाँ पर क्या मतलब हुआ? एक्सटेल्ट का मतलब हुआ कि एक तरह से आ, आ, एक, एक तरह से हम एक, चेंज होना, कि एक तरह से एक्सटाइल का मतलब चेंज होना होता है यहाँ पर। तो कह रहा है कि every valley shall be exalted, यानी कि चेंज हो जाएगा। Every hill and mountain shall be made low, जितना सारा हिल और माउंटेन, यहाँ हिल और माउंटेन को लो का करने का मतलब ये नहीं हो गया कि मतलब पहाड़ को और हिल को, यहाँ पर जो इनजस्टिस हो रहा है उस चीज़ को कह रहा है कि every hill and mountain shall be made low, rough place will be made place, जो रफ प्लेस है उसको प्लेन कर दिया जाएगा, यानी कि लोगों को जो भी अनइवन मिल रहा है सब कुछ सही हो जाएगा। Rock crooked place will be made straight and the glory of Lord, यानी भगवान का जो, यानी लॉर्ड का जो असली जो भगवान की ख्याति है, will be reveal and flesh shall see together, यानी एक तरह से देखा जाएगा। नेक्स्ट कह रहे हैं दिस इज आवर होप, यही हमारा होप है कि this is faith which with I return to south, यही मेरा फेथ है जिसके द्वारा मैं साउथ रिटर्न होऊँगा। With this faith we will be able to hew out the mountain of despair a stone of hope, यानी इसी होप से हम क्या करेंगे, ये जो डिस्पेयर वाला माउंटेन है यानी कि निराशा का जो एक पहाड़ खड़ा है उसको ह्यू आउट कर देंगे, काट करके क्या कर देंगे, स्टोन बना देंगे। इतना कह रहा है कि इतना वो आशावान लोगों को बना रहा है। विद दिस फेथ, इसी फेथ के साथ we will able to transport the jingling discord. Jingle का मतलब होता है आवाज़, यानी कि लोगों के मन में डिस्कॉर्ड का मतलब होता है लोगों के मन में वो बेचैनी या एक तरह से हम कह सकते हैं अच्छा नहीं होना। तो ये जो हम इस फेथ के साथ रिटर्न होंगे, we will able to transform jingling discord, यानी कि लोगों के मन में जो जिंगलिंग डिस्कॉर्ड है for our nations of the beautiful symphony. आप देखें बड़ा सुंदर सा लाइन यूज किया गया कि we will be, we with this faith we will able to transform the jingle. Jingle का मतलब होता है कि आवाज़, जब कोलाहल वाली आवाज़ होती है तो किसका आवाज़, डिस्कॉर्ड का, यानी कि लोगों को जो प्रार्थना जो इनजस्टिस मिल रहा है उस चीज़ का जो आवाज़ सुनाई दे रहा है वो चेंज हो जाएगा किसमें, ब्यूटीफुल सिम्फोनी। सिम्फोनी का मतलब भी एक आवाज़ होता है लेकिन बड़ा प्लेजेंट आवाज़ होता है, उसमें चेंज हो जाएगा। फिर लास्ट में कह रहा है of our brotherhood, with this hope we will be able to work together, और इसी होप के साथ हम लोग एक साथ काम करेंगे। टू प्रे टुगेदर, एक साथ काम करेंगे। टू स्ट्रगल टुगेदर, एक साथ स्ट्रगल करेंगे। To go to jail together, एक साथ जेल जाएँगे। To stand up for a freedom together, और एक साथ फ्रीडम के लिए खड़ा होंगे। Knowing that we will be free one day, ये जानते हो कि एक दिन हम लोग फ्री हो जाएँगे। This will be the day when all God childrens will be able to sing with a new meaning. और इस दिन में क्या होगा, ये जो दिन होगा उसमें जितने सारे गॉड के बच्चे हैं, गॉड के बच्चे मतलब काले उजले ब्लैक कलर के या वाइट कलर के, सारे क्या होगा, गा, एक ही गाना गाएगा, my country this of you, यानी कि मेरा जो कंट्री है ये आपका अभी है, स्वीट लैंड ऑफ लिबर्टी, और ये जो लैंड है वो लिबर्टी, यानी जो स्वीट लैंड है वो लिबर्टी का है। ऑफ यू यानी अथी का मतलब यू होता, I sing land where my father died, ये लैंड जहाँ मेरा पिताजी का डेथ हुआ था। Land of the pilgrim pride, ये लैंड जो कि काफ़ी पवित्र है। For every mountain side let freedom sing, और हर माउंटेन साइड जहाँ पर कि फ्रीडम सिंग करे। And if America is to able a great nation this must be true, अगर अमेरिका एक ग्रेट नेशन है और होना चाहता है तो ये बात सच होनी चाहिए। So let's freedom ring from the prodigious hip top, prodigious मतलब बहुत बड़ा होता है, ये उसके हिप टॉप से कहाँ पर, न्यू हैम्पशायर, न्यू हैम्पशायर से। Let freedom sing from mighty mountain, ये जो फ्रीडम को है वो कहाँ पर, कहाँ माइटी माउंटेन तक ये उसको घूमने दो। Of New York, let freedom sing from heightened Allegheny for Pennsylvania, यानी कि ये जो फ्रीडम है वो कहाँ से कहाँ तक चलेगा, एलिगेरी टू पेंसिल्वेनिया जगह का नाम है। Let freedom ring from the snow capped Rockies all Colorados, यानी कि इस फ्रीडम को वहाँ पर भी जाने दो। Let's freedom ring from the Kirkebo peak of California, यहाँ पर उन वहाँ पर यानी कि हर जगह कह रहे कि फ्रीडम होना चाहिए। बट नॉट ओनली दैट, केवल यही नहीं, let's freedom ring from the Stone Mountain of Georgia, यानी कि जो स्टोन माउंटेन है जॉर्जिया का वहाँ पर भी इसको जाने दो। Let's freedom ring from the Lookout Mountain of Tennessee, वहाँ पर भी जाने दो। हर जगह नाम बता रहा है फ्रीडम को। Let's freedom ring from every hill to every mole hills of Mississippi, यानी इस फ्रीडम को कहाँ से कहाँ तक, हर जो हिल है छोटा सा लेकर के बड़ा था मोल हिल मिसिसिपी में, from every mountain side let's freedom ring, यानी हर जगह इस फ्रीडम को, यानी फ्रीडम हर जगह होना चाहिए। एक फ्रीडम एक सिंबॉलिक नहीं होना चाहिए, फ्रीडम एक्चुअल में एग्जिस्ट करना चाहिए। माउंट, आप सोचो माउंटेन की बात करें कि वहाँ पर भी कितना फ्रीडम के लिए स्ट्रगल की बात कर रहा है। फिर लास्ट में करा है when we will, when we let freedom ring, जब हम लोग इस फ्रीडम को रिंग करने देंगे, when we let it ring from every village to every helmet, helmet का मतलब यहाँ पर हेमलेट का मतलब छोटा सा जगह होता है, तो यानी कि जब विलेज से हेल, हेमलेट ये जाएगा from every state to every city, her state से हर सिटी के, we will be able to speed up that when all God's children's, black men and white, Jews and Gentiles, Protestants and Catholics will be able to join hands and sing in the words the old Negro spiritual free at last. यानी जब ये होगा तो उसमें क्या होगा, जब सारे गॉड के बच्चे, यानी गॉड की, चूँकि वो पहले शुरुआत में बैप्टि वो थे ना, बैप्टिज्म, बैप्टिस्ट थे, तो इसीलिए यहाँ पर भगवान को भी ले आए कि सारे गॉड के बच्चे जो हैं, जो भगवान के बच्चे हैं, चाहे वो ब्लैक हो कि वाइट हो कि ज्यूज हो कि जेंटिल्स हो कि प्रोटेस्टेंट्स हो कि कैथोलिक, सब क्या होगा, will be able to hands, सब हाथ मिला करके फिर गाना गाएंगे क्या, ओल्ड निग्रो स्पिरिचुअल, जो निग्रो का अपना स्पिरिचुअल सॉन्ग है कि फ्री एट लास्ट, हम लोग अंत में फ्री हो गए, free at last, free at last, thank God almighty we are free, भगवान का शुक्र है कि हम लोग फ्री हो गए। तो इस तरीके से इसमें जो ब्लैक के ऊपर जो यातना या प्रताड़ना, ये सब जो इनजस्टिस वगैरह दिया जा रहा था अमेरिका में, अभी भी थोड़ा बहुत देखने को मिल जाता है, रिसेंटली आपने देखा होगा। तो ये जो हमारे इंडिया में भी आपकी देखने को मिलता है, इतने सारे इंडिपेंडेंस के हो चुके हैं। यही बात है, इसी को ख़त्म करने के लिए Martin Luther किंग ने ये स्पीच दिया था और इसीलिए पूरे वर्ल्ड में काफ़ी फेमस भी हुए। गांधी के बड़े अनुयायी थे, ठीक। तो अब देखो इस जो चूँकि वो बैप्टिस्ट थे और थोड़ा सा कहीं पर रिलीजन का वर्ड यूज़ किया, कहीं बैंक के चेक को यूज़ किया, तो एक तरह से कंप्लीट ट्रांसलेशन जो होता है ना, कभी जब इंग्लिश पढ़ते हैं तो एक चीज़ और आपको बताते हैं कि हमेशा ट्रांसलेशन करने की बात ना करें, उसको उसके भाव को समझने की कोशिश करें तो अच्छी तरीके से आपको समझ। जैसे बैंक चेक की बात की गई थी तो वहाँ पर बैंक चेक से बैंक का मतलब नहीं था, यानी कि आपको तब मैंने बताया था कि किस चीज़ से उसका मतलब था, सिंबॉलिक मीनिंग था। तो इसी तरीके से इसको बड़ा बड़ा सुंदर सा चैप्टर है, बड़ी अच्छी तरीके से बताया गया, काफ़ी अच्छे अच्छे वर्ड भी यूज़ किए गए, लाइन भी यूज़ किया गया है। तो फिर ये चैप्टर ख़त्म होता है, मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ। और आप हमको कमेंट बॉक्स में लिख कर ज़रूर बताएं कि अगर कोई चैप्टर बड़ा बनता है तो मैं फिर उसको छोटा भी बना करके बता, तो मुझे लगा कि इसको एक ही साथ बता दिया, जो चैप्टर बड़ा होगा उसको मैं अलग-अलग डिवाइड करके बताता हूँ और क्वेश्चन आंसर तो, तो आंसर तो मैं बाद में डिस्कस करूँगा, ठीक। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है उसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, मेरे चैनल को शेयर करें। Till the time, have a good day to all of you.